सुप्रभात बच्चों, प्यारे बच्चों, कल हमने छठी कक्षा की chand se thodi gappe कविता को पढ़ा था, जिसे शमशेर सिंह जी बहादुर जी ने लिखा है। प्यारे बच्चों, मुझे आशा आपने उसे ध्यान से सुना होगा, आपने उसे याद भी करना है। इस poem को आप छुट्टियों में याद भी करेंगे, chand se thodi si gappe। प्यारे बच्चों, कल हमने कविता पढ़ा, आज हम इस कविता के जो मुख्य प्रश्न उत्तर बनते हैं उसे करेंगे। तो सब बच्चे ध्यान देंगे। सबसे पहले हम इसमें जो इसके मुख्य शब्दार्थ बनते हैं वो करेंगे। तो क्या नाम है बच्चों कविता का? chand se thodi si gappe। शब्द अर्थ खूब, खूब होता है बच्चों बहुत अधिक। तिरछे, तिरछे क्या होता है बच्चों? टेढ़े मेढ़े। जरा, जरा क्या होता है बच्चों? थोड़ा। चारों सिमत, चारों सिमत का क्या अर्थ होता है? सभी दिशाओं। नजर, दिखाई। गोकी, गोकी क्या होता है बच्चों? हालांकि। बुद्धू, बुद्धू क्या होता है बच्चों? बेवकूफ। दम क्या होता है बच्चों? सांस। गर्ज क्या होता है बच्चों? बीमारी। पोशाक, वस्त्र। तो ये प्यारे बच्चों, ये इस कविता के मुख्य शब्दार्थ थे। अब हम इसके जो मुख्य प्रश्न उत्तर बनते हैं उन्हें करेंगे। प्रश्न उत्तर, chand कैसे नजर आता है? chand कैसे नजर आता है बच्चों? chand तिरछा नजर आता है। कैसा नजर आता है बच्चों? तिरछा नजर आता है। आपने पढ़ा था कल कि वो टेढ़ा मेढ़ा तिरछा नजर आता है। जो वो बालिका है दस ग्यारह साल की, वो उसको chand तिरछा नजर आता है, टेढ़ा दिखाई देता है।
अगला प्रश्न क्या है बच्चों? गोरा चिट्टा गोल मटोल कौन है? कौन है बच्चों गोरा चिट्टा गोल मटोल? कल हमने पढ़ा था कविता में। गोरा चिट्टा गोल मटोल कौन है? गोरा चिट्टा गोल मटोल चाँद है। कौन है बच्चों? चाँद। गोरा चिट्टा गोल मटोल चाँद है। कौन है बच्चों? गोरा चिट्टा गोल मटोल चाँद है। अगला प्रश्न क्या है बच्चों? घटते बढ़ते रहना किसका स्वभाव है? किसका स्वभाव है बच्चों? घटते बढ़ते रहना मतलब कभी छोटा हो जाता है, कभी गोल हो जाता है पूरा, कभी आधा रह जाता है। तो मतलब उस किसका आकार है जो घटता और बढ़ता रहता है बच्चों? तो प्यारे बच्चों, किसका आकार है? चाँद का। किसका स्वभाव है वो? चाँद का। घटते बढ़ते रहना चाँद का स्वभाव है। किसका स्वभाव है बच्चों? चाँद का। कविता के अनुसार किसका मर्ज अच्छा नहीं होता? कविता के अनुसार किसका मर्ज अच्छा नहीं होता? किसका मर्ज अच्छा नहीं होता बच्चों? चाँद का। चाँद का मर्ज। मर्ज क्या होते हैं बच्चों? बीमारी। जो चाँद की जो बीमारी है घटते बढ़ते रहने की, वो किसकी अच्छी नहीं होती? वो चाँद की अच्छी नहीं होती। चाँद का मर्ज अच्छा नहीं होता है। तो चाँद की मर्ज है वो अच्छी नहीं होती, जो बीमारी है। अगला प्रश्न क्या है बच्चों देखो। कविता के अनुसार चंद्रमा का आकार कब आधा होता है? कविता के अनुसार चंद्रमा का आकार कब आधा होता है? जिस दिन चाँद आधा रह जाता है। वो कौन सा दिन है बच्चों जिस दिन चाँद आधा रह जाता है? कविता के अनुसार चंद्रमा का आकार कब आधा होता है? अष्टमी के दिन चंद्रमा का आकार आधा होता है। अष्टमी के दिन चंद्रमा का आकार आधा होता है। जो आठम होती है हमारे हरियाणा में तो इसको बहुत मनाया जाता है। आठम आठम वाले दिन हमारे गाँव में और जो मानते हैं शहरों में भी उस दिन घर में खीर और पूड़े बनाए जाते हैं। तो अष्टमी का हमारे यहाँ पे बहुत महत्व है।
कविता के अनुसार किस दिन चंद्रमा गोल मटोल दिखता है? किस दिन दिखता है बच्चों गोल मटोल? बिल्कुल गोल बड़ा पूर्णिमा के दिन। तो इसका भी हमारे यहाँ पे, हमारे भारत में बहुत महत्व है पूर्णिमा का। उस दिन लोग व्रत रखते हैं और पूजा पाठ भी करते हैं, जिसको हम यहाँ पे पूर्णमासी भी कहते हैं, पूर्णिमा, जिसका हमारे यहाँ हरियाणा में गांव में क्या नाम है बच्चों? पूर्णमासी। उस दिन लोग व्रत रखते हैं और पूजा पाठ करते हैं और स्नान करके आते हैं पवित्र तालाबों में। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा गोल मटोल दिखता है। किस दिन दिखता है बच्चों गोल मटोल? पूर्णिमा के दिन चंद्रमा गोल मटोल दिखता है। पूर्णमासी के दिन, पूर्णमासी के दिन चंद्रमा गोल मटोल बिल्कुल गोल होता है। कभी देखना आप सुबह सुबह उठ के जल्दी, तो आपको जिस दिन पूर्णमासी होगी या पूर्णिमा होगी तो उस दिन आपको चांद बिल्कुल गोल दिखाई देगा। आप पहने हुए हैं कुल आकाश के माध्यम से लड़की क्या कहना चाहती है? आप पहने हुए हैं कुल आकाश के माध्यम से लड़की क्या कहना चाहती है बच्चों? हाँ, हमने पढ़ा था कल कि लड़की क्या कह रही है, वो बालिका बच्ची क्या कह रही है बालिका, कि आपने इस आकाश रूपी पोशाक को पहन रखा है और जिसमें तारे जड़े हुए हैं। तो प्यारे बच्चों, क्या इसका उत्तर देखते हैं। इसमें लड़की कहना चाहती है कि पोशाक चारों दिशाओं में फैली हुई है। चंद्रमा की जो पोशाक है वो चारों दिशाओं में फैली हुई है, क्योंकि चंद्रमा की चांदनी सभी दिशाओं में फैलती है और क्योंकि चंद्रमा की चांदनी भी सभी दिशाओं में फैलती है, इसलिए बालिका ने कहा है कि चांद की पोशाक सभी दिशाओं में फैली हुई है और उसमें तारे सितारों की तरह चमक रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारी चांद से थोड़ी सी गप्पे, कविता के जो प्रश्न उत्तर थे और जो शब्द अर्थ थे वो हमने सब कर लिए हैं। मुझे आशा आप इसे ध्यान से पढ़ेंगे और याद भी करेंगे। तो जिन बच्चों की नोटबुक पूरी नहीं है वो इस वीडियो को बीच में रोक रोक के अपनी नोटबुक भी घर पे पूरी कर सकते हैं।
मुझे आशा है आप सब बच्चों की नोटबुक छुट्टियों के बाद पूरी मिलेगी और सब बच्चे इस poem को याद करेंगे और इसके प्रश्न उत्तरों को भी याद करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो।